तो दोस्तों मैडम से हम caring tips के बारे में जानते हैं। तो सबसे पहले आप लोगों को मैं बता दूं, मैडम का चैनल है यूट्यूब पे FloraFrenzyy, और कॉमर्शियली भी मैडम का काम है। ट्रे गार्डनिंग के लिए आप संपर्क कर सकते हैं, plants हैं, पॉट्स हैं, उस टॉयज़ के लिए, तो वो हम अलग से डिस्कस करेंगे कि क्या-क्या मैडम के पास में अवेलेबल हैं जो आप खरीद सकते हैं।
टॉयज।
तो caring tips के बारे में बात कर रहे थे मैडम, तो caring में कुछ स्पेशल केयर नीड होती है रोज़ को, फर्टिलाइज़र या कहाँ लगाना है, इसमें कुछ अंतर होता है बा, बाकी plants से?
देखिए, एक तो सबसे पहले जब भी हम कोई फूल वाला पौधा लगाते हैं तो उसको धूप चाहिए होती है।
हाँ जी। हम्म हम्म।
तो हमको ये मेक श्योर करना होता है कि भाई गुलाब जहाँ पर भी लगाओ आप, खूब सारी धूप वहाँ पर आए।
अच्छा।
अदरवाइज कोई भी फ्लावरिंग प्लांट होगा ना, उसके अंदर फूल जो है वो नहीं आते हैं।
हम्म।
तो सबसे पहले तो फूल, धूप की बात हो गई।
नहीं आएंगे। हम्म। हाँ जी।
दूसरी बात, आप कभी भी कोई गुलाब का पौधा जो है अगर गमले में लगाते हैं तो डेफिनेटली उसकी बहुत ज़्यादा केयर करनी पड़ेगी, बहुत उसमें मैन्योरिंग करनी पड़ेगी, तब जा करके कहीं उसके अंदर फूल अच्छे आ पाएंगे।
हम्म। हम्म। सही बात है।
लेकिन अगर आपके पास में थोड़ी भी जगह है जो कि ज़मीन में है, तो ज़मीन में मैंने देखा है कि बहुत कम केयर के बावजूद बहुत अच्छी पैदावार फूलों की जो है वो हो जाती है और पौधे को बढ़ने के लिए भी जगह मिलती है।
हम्म। हाँ जी। बहुत बढ़िया बात। एक दोस्तों हम caring tips के बारे में बात कर रहे थे गुलाब की, तो मैडम बताइए प्रूनिंग के बारे में कुछ आप बताना चाहें।
हाँ, एक तो हम जब भी भी किसी भी प्लांट की प्रूनिंग करते हैं तो जैसे उसका जब फ्लावर देने का फुल सीजन आता है उससे कम से कम एक महीना पहले तो आप प्रूनिंग ना करें, ठीक है।
हाँ जी। हम्म। अच्छा अच्छा।
तो जैसे कि मान लीजिए गुलाब का जो सीज़न होता है, जो अंग्रेज़ी गुलाब होता है, उसका जो फ्लावरिंग सीज़न होता है वो आएगा दिसंबर में, जनवरी में सबसे ज़्यादा खिलते हैं गुलाब।
हाँ जी। हम्म। अच्छा अच्छा।
तो आप अक्टूबर के बाद में तो उसकी कटिंग ना ही करें, उससे पहले कर लें आप जब गर्मियाँ ख़त्म हो जाती है।
ना कर।
एक गर्मियों में हम कभी भी कटिंग करना अ, सुझाव नहीं देते हैं, क्योंकि गर्मियों में अगर आपने कटिंग कर दी तो उसमें इतना ज़्यादा प्रताड़ित फील करेगा आपका पौधा, क्योंकि पौधा भी उसमें भी एक जीवन होता है।
अच्छा अच्छा। हम्म। सही बात है, सही बात।
तो जीवन जब उसको आप अगर गर्मियों में पहले ही you know उस पौधे के ऊपर इतना ज़्यादा उसको झेलना पड़ रहा है, और राजस्थान में स्पेसिफिकली इतनी तेज़ गर्मी पड़ती है, इतनी तेज़ धूप निकलती है, तो वो जो पौधा है वो उसको सहन नहीं कर पाता है।
हम्म। सही बात, सही बात है। नहीं कर पाता है।
इस वजह से आप अगस्त तक तो बिल्कुल भी कोई कटिंग ना करें, अगस्त के बाद आप कटिंग करें।
हम्म हम्म।
और कम से कम जैसे फ्लावरिंग मौसम है जनवरी में है, तो उससे आप सितंबर सितंबर अक्टूबर तक उसकी कटिंग कर दें, उसके बाद में आप उसमें कटिंग ना करें।
अच्छा, नहीं करनी है।
फिर हम खाद की बात करते हैं।
हाँ जी।
तो देखिए, खाद में सबसे अच्छी खाद तो गाय के गोबर की सूखी हुई, सड़ी हुई, गली हुई खाद जो होती है वो बेस्ट खाद होती है।
सही बात है।
तो मैं तो अपने सब जगह वो ही डालती हूँ।
हम्म हम्म।
गुड़ाई हम लोग जड़ों के पास में आ, करते रहते हैं तने में, तो हफ्ते में एक बार हम गुड़ाई थोड़ी सी कर देते हैं, और फिर पंद्रह दिन में एक बार हम थोड़ी गाय के गोबर की जो खाद होती है वो इसमें डालते हैं।
हाँ जी। हम्म।
को बहुत ज़्यादा विशेष हम कुछ ज़्यादा नहीं करते हैं, आ, क्योंकि बड़ा लॉन है तो थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है हमारे लिए भी इसको करना।
अच्छा अच्छा। सही बात।
तो हम ये मेजरली सब plants के लिए हम यही करते हैं।
हम्म।
और अभी तो मेरे जो गुलाब हैं वो खूब अच्छे चल रहे हैं, और सर्दियों में तो इसमें जो एक अलग ही गुलाबों में जो रंग आता है और साइज आता है गुलाब का, वो एकदम अलग आता है।
बहुत बढ़िया। हम्म हम्म तो सर्दियों में भी जरूर प्लान करेंगे मैडम कि अपने जो सब्सक्राइबर मित्र हैं उनको दिखाएं कि कैसे क्या आपके जो है।
<laughs> बिल्कुल, उस समय तो शेडेड फ्लावर्स आएंगे और इतने बड़े बड़े फ्लावर्स आएंगे, तो मैं बिल्कुल आपको उस समय भी इनवाइट करूंगी।
हाँ, बहुत बढ़िया है, बहुत बढ़िया बात है। हाँ जी, तो आप नेक्स्ट सेक्शन कौन सा दिखाने चाह रही है मैडम?
<laughs> जी। नेक्स्ट मैं आपको दिखाती हूँ मेरे वाटर plants जो है।
हाँ जी।
तो मेरे पास में काफ़ी वैरायटी है वाटर plants की।
हाँ जी।
और वाटर plants, हमेशा लोग सोचते हैं कि ना वाटर plants को उगाना थोड़ा सा मुश्किल होएगा, लेकिन वाटर plants को उगाना काफ़ी आसान है और बहुत ज़्यादा नहीं करो उनकी देख रेख तो भी बहुत सारे ऐसे वाटर plants हैं जो कि आसानी से ना उग जाते हैं और सस्टेन कर जाते हैं।
हाँ। हाँ जी। हाँ जी। देख लेते हैं, आइए फिर।
तो आज हम बहुत अच्छे दिन पे आए हैं, आज मेरे यहाँ पर वाटर लिलीज में बहुत सारे फूल खिल रहे हैं।
<laughs> बहुत अच्छी बात है मैडम, देख लेते हैं, आइए।
जी।